आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो से लिशन पाओ डाउनलोड नाओ हेलो दोस्तों इस Question में देखिए क्या पूछा गया है विच इस दा Characteristic Flame Coloration of Lithium तो गएंज यह जो Characteristic Flame Coloration होता यह होता क्या है देखिए Elkley Metals जो होते है Elkley Metals तो जो Metal है वो और उसके जो Salt है and their Salt यह क्या करते है एक Characteristic Flame जो है उसको एक Color Impart करते है वो कैसे करते है जैसे इनको हिटिंग करते है हम Flame के अंदर तो उनके Electrons का क्या हो जाता है Excitement हो जाता है ठीक है Lower Energy Level से Higher Energy Level में तो Electrons का Excitement होने से क्या होता है वो Energy क्या करते है Gain करते है ठीक है अब Energy उन्होंने Gain की अब जब वो दुबारा से वापस अपनी Ground State में आएंगे Ground State में जब वापस आएंगे तो क्या होगा वो Energy को क्या करेंगे Release करेंगे ठीक है और जो वो Energy जो Release होती है जो Emission होता है Emission of the Energy होता है जो ये क्या करता है Extra जो Energy है उसको Visible Region के अंदर क्या कर देता है Emit कर देता है मतलब जैसे Energy निकलेगी तो कोई Color वहाँ पर हमें Show होगा जो कि किसके कारण होगा जो ये Energy की Radiation है वो Visible Region के अंदर होती है Visible Region के अंदर इसलिए हमें क्या होता है Color Show होता है तो इसलिए ये Color इंपार्ट करते है जो Alkali Metal हो उनके Salt होता है क्योंकि जैसे ही Energy Release होगी Extra तो वो अपना Characteristic Color Show करेगा ही करेगा तो यहाँ पर हम क्या बोल सकते है जो Lithium होता है उसके लिए कौनचा Color होता है Impart Crimson Red ये उसकी Characteristic वो होती है Blue and Crimson Red तो हमारा Option D जो है भुख्या हो जाएगा Correct Option D will be Correct Thank You